तो आज के इस वीडियो में आप लोग जानोगे कि बेस्ट बुक आप लोग की कौन सी है, जिसे पढ़ने के बाद आप लोग JEE और NEET को आराम से क्रैक कर सकते हो। Class 11 से आप लोग को स्टार्टिंग करनी है तो कौन से आप लोग की किताबें होनी चाहिए, किस तरीके से तुम्हें किताब की स्टार्टिंग करनी है। और देखो, डायरेक्ट आप लोग को रेफरेंस में नहीं कूदना, पहले आप लोग क्या पढ़ोगे, किसके बाद आप लोग को रेफरेंस को स्टडी करनी है, वो सब मैं आप लोग को इस वीडियो के अंदर डिटेल में बताने वाला हूँ। बिल्कुल टाइम वेस्ट नहीं करेंगे, लेकिन उसके पहले एक बात और कहना चाहता हूँ, अगर आपके मन में कोई ऐसी बुक है जो बेस्ट है, सजेशन करना चाहते हो तो कमेंट बॉक्स आप लोग के पास, आप कमेंट कर दो, क्योंकि अगर बच्चे चाहेंगे तो उसका रिव्यू यूट्यूब पे ले लेंगे, क्योंकि हर एक किताब का रिव्यू आप लोग को फ्री ऑफ कॉस्ट में यूट्यूब पे मिल जाता है। उसके बाद चाहो तो आप लोग खरीद दो, और इस वीडियो के अंदर बताई गई सारी किताबों को आप लोग सुन लो, उसके बाद जा कर के एक एक किताब का रिव्यू आप लोग यूट्यूब पे ले लो, किस तरीके से है, कैसे खुलती है, क्या क्या होता है। उसके बाद आप लोग चाहो तो खरीद सकते हो, आपके पास स्टेशनरी है, आपके पास अमेज़ॉन है, आपके पास फ्लिपकार्ट है, कहीं से भी खरीद लो, ठीक है। तो स्टार्ट करेंगे आप लोग की सबसे पहले सब्जेक्ट मैथ्स से। तो मैथ्स की आप लोग की सबसे बेस्ट किताब, देखो मैथ्स को अगर तुम्हें बेस से स्टार्ट करना है तो पहले तुम्हें यहाँ पे अपने आप को जमाना पड़ेगा। अगर तुम class 11 से स्टार्टिंग कर रहे हो, अभी से स्टार्ट कर रहे हो अपने सारे सब्जेक्ट की, तो सबसे पहले है तुम्हारा N C E R T। N C E R T तुम्हें डेवलप करेगी, तुम्हें पहले समझाएगी कि एक्चुअल में class 11 में कितना ज़्यादा तुम्हारा सिलेबस जो है वो इंक्रीज़ हुआ है, किस तरीके से तुम उसके अंदर ढलोगे, क्योंकि अगर तुम डायरेक्ट इसके अंदर रेफरेंस में जा रहे हो तो वो बेकार है। पहले तुम एन सी ई आर टी को समझो, अपने बेस को क्लियर करो, पहले अपने आप को जो है थोड़ा सा जमाओ उसमें, ठीक है। उसके बाद जो तुम सॉल्व करोगे वो है तुम्हारी R D Sharma. R D Sharma I I T के लिए नहीं है, आई I T से थोड़ा सा नीचे, हल्का सा नीचे, मतलब कि इतना समझ जाओ कि एन सी ई आर टी से मतलब काफ़ी ऊपर है, लेकिन आई I T से थोड़ा सा नीचे है। लेकिन आर डी शर्मा भी तुम्हारे लिए करनी इंपॉर्टेंट है। एन सी ई आर टी करने के बाद तुम आर डी शर्मा को आराम से कंप्लीट करते चले जाओगे। जो जो तुम्हारे इंपॉर्टेंट वाले पार्ट है आर डी शर्मा के, वो ज़रूर कर लेना, क्योंकि आर डी शर्मा भी तुम्हें आई I T के लेवल का पहल, देखो एन सी ई आर टी तुम्हारा बेस बनाएगी, तुम्हारा मन लगाएगी मैथ्स के अंदर। उसके बाद आर डी शर्मा तुम्हें आई I T के लिए प्रेरित करेगी एक तरीके से, ठीक है, कि आर डी के बाद जो आई I T वाले क्वेश्चन है वो तुम सॉल्व कर सको। उसके बाद या तो तुम सिनगेज की या तो तुम अरिहंत की, इन दोनों में से कोई भी एक किताब को खरीद करके सॉल्व करना स्टार्ट कर देना। ये तुम्हारे आई I T के लेवल की है। लेकिन इन दोनों किताब के अंदर एक तुम्हारे यहाँ पे ड्रॉबैक है, वो ये है कि इसके अंदर क्वेश्चंस की क्वांटिटी बहुत ज़्यादा है। मतलब क्वेश्चन तो अच्छे हैं, सारे क्वेश्चन अच्छे हैं, लेकिन बहुत ज़्यादा है। तो उसके अंदर तुम्हें एक चीज़ का ध्यान देना है कि कहाँ पर तुम्हें एक तरीके से स्टॉप देना है, कहाँ पर तुम्हें रुक जाना है और कहाँ पर तुम्हें जो है सॉल्व करना है। ये चीज़ का ध्यान तुम्हें देना पड़ेगा। इसके लिए तुम या तो देखो कोचिंग जाते हो तो कोचिंग वाले टीचर से पूछ लो, अगर नहीं जाते हो तो यार देखो अपने किसी बड़े से या फिर किसी आई I T N या फिर किसी ऐसे बंदे से पूछ लेना कि भैया यहाँ पे मैं स्टॉप कर दूँ, या फिर खुद से एनालिसिस करोगे, खुद करना स्टार्ट करोगे तो आप लोगों को पता चलेगा कि हाँ यार इतने क्वेश्चन मिले इनफ होंगे, अब इसी टाइप के क्वेश्चन इसके अंदर दिए गए हैं तो यार मैंने इतने टाइप के क्वेश्चन इतने सारे कर लिए तो हाँ इनफ है, इनफ, ठीक है।
अब इसके बाद देखो एक और चीज़ इसके अंदर एडअप कर दो, अगर तुम यहाँ पे कोचिंग में जाते हो तो कोचिंग का मटेरियल हो गया, या फिर कोर्सेज कर रहे हो, किसी के यहाँ कोर्स ले रखा है, उसने अगर कोई किताब दे रखी है तो वो भी तुम्हारे लिए इनफ होगी, क्योंकि उसके अंदर तुम्हारा इन सब चीज़ों का मिक्सचर दिया जाता है। वो बंदे अपनी तरफ से हार्ट जान लगा करके आप लोग के लिए वो सारा मटेरियल एकदम पीस करके तैयार कर रखे होते हैं, ठीक है। तो इस चीज़ का ध्यान देना। अब बात करते हैं आप लोग की फिजिक्स की, तो फिजिक्स के अंदर आप लोग की सबसे पहले है एनसीईआरटी। देखो एनसीईआरटी मैं इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि पहले तुम अपना बेस बनाओगे, अगर तुमने स्टार्ट नहीं करा अभी तक तो एनसीईआरटी तो तुम बेस बनाओगे, उसके बाद तुम्हारी सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट जो है ही डेफिनेटली एस सी वर्मा, वो तो तुम्हें पता था, मुझे पता है, अधिकतर बच्चों को एस सी वर्मा पता था, बस सुनना चाहते थे। अगर मैं कोई और किताब का नाम लेता नहीं लेता, भाई तूने एस सी वर्मा क्यों नहीं कहा, तू पागल है, तो मैं एस सी वर्मा का नाम ले रहा हूँ। इसके बाद या तो तुम देखो आई ई आयरडॉफ, ठीक है, ये किताब मतलब विदेश की किताब है, लेकिन इसके अंदर भी तुम्हारे जो क्वेश्चंस हैं वो बहुत ही हाई लेवल के हैं, लेकिन इसको अभी स्टार्टिंग में मत करना, पहले तुम यहाँ पे एनसीईआरटी करना, एस सी वर्मा करना, उसके बाद इन किताबों पे जाना जो मैं बता रहा हूँ, डी सी पांडे हो गई और एक आप लोग की हो गई यहाँ पे हेलिडे बेंसिक और वॉल्कर, ये अजीब सा नाम है, ठीक है। लेकिन ये जो तीन किताब मैंने आप लोग को बताई, पहले तुम ये दो किताबें कंप्लीट करने के बाद इन तीनों किताबों पे जाओगे, और जो लास्ट वाली मैंने आप लोग को बताई ये किताब तो यार देखो वो बच्चा करेगा जिसने एक्चुअल में सारा कंप्लीट कर लिया, आराम से खाली बैठा हुआ है और उसको यहाँ पे जो है बहुत टाइम है, बहुत एकदम घुस चुका है वो फिजिक्स के अंदर, तो वो बंदा जो है इस किताब को जो है वो यूज़ करेगा और करेगा तो यार अच्छी किताब है, नहीं तो आप लोग के लिए जो मैंने उसके ऊपर बताई वो सारी की सारी इनफ है आईआईटी को क्रैक करने के लिए। अगली आप लोग की केमिस्ट्री के लिए, तो केमिस्ट्री के अंदर एनसीईआरटी तो तुम कर लो, एनसीईआरटी तो रामबाण है, तुम एनसीईआरटी करोगे तो बहुत तगड़े तरीके से मार्क्स लेकर के आओगे। उसके बाद है तुम्हारी ओपी टंडन, ठीक है, ओपी टंडन तुम कर लेना। और एक है तुम्हारी यहाँ पे problems in chemistry Balaji publication की है, इसको भी तुम कर सकते हो, एम एस चौहान है तुम्हारी, और बहुत सारी है, लेकिन एनसीईआरटी मैं तो कहूँगा सबसे पहले तुम केमिस्ट्री के लिए जो है वो अच्छे से कंप्लीट कर लेना। और अब बात करते हैं आप लोग की बायोलॉजी की, तो बायोलॉजी के अंदर सबसे पहले तुम एनसीईआरटी को करोगे। एनसीईआरटी देखो हर के अंदर तुम्हारी इंपॉर्टेंट है, बेस है, इसको छोड़ना मत किसी भी कंडीशन में। इसके बाद प्रदीप बायोलॉजी हो गई, दिनेश पब्लिकेशन ऑब्जेक्टिव के लिए, एमटीजी ऑब्जेक्टिव फॉर बायोलॉजी, ये भी तुम्हारी इंपॉर्टेंट है। तो ये तीन किताबें तुम बायोलॉजी के अंदर यूज़ कर सकते हो। और इसके अलावा मैं साफ मतलब जितनी चीज़ें थी सबके लिए मैं तुम्हारी एक किताब ज़रूर बोलूँगा, वो है तुम्हारी प्रीवियस ईयर क्वेश्चन। हाँ, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन वाली बुक तुम्हें एक ले लेनी है। देखो ये ज़रूरी है और ये इंपॉर्टेंट है, क्योंकि ये सब करने के बाद जब तुम अपने आप को खुद एग्जामिन करोगे कि यार मैं कहाँ तक पहुँचा हूँ, तो उसके लिए तुम्हें प्रीवियस ईयर क्वेश्चन की बहुत ज़्यादा ज़रूरत पड़ेगी। तो ये किताबें अगर तुम लोग स्टार्टिंग से फॉलो करना स्टार्ट कर देते हो तो डेफिनेटली तुम JEE और NEET तक को आराम से क्रैक कर सकते हो। आईआईटी और NEET के लेवल का तुम्हें मैं बता रहा हूँ, डेफिनेटली तुम कर सकते हो हंड्रेड एंड वन परसेंट। इसके अलावा कोई सजेशन है तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके चले।